हाई गाईस असलाम आलेकूं इजी कीचन में आपकी खुशामा दे हुआ आज हम लोग रवे का हल्वा बनाने जारें मैंने कड़ी रखें गैस में और घी मेल्ट करके डेशी घी मेल्ट करके डाल देश में और रवा एक कप लिया है मैंने एक कप शकर बदाम मुनेखा थोड़ा कलर गी गरम हो रहा है रवा डालूंगी उसमें गी अच्छे से भुनना है ब्राउन होने तक का भुनना है स्लो गैस में इस्टार्टिंग में फास रखी तिमें ग्यास बाद में भी स्लो कर दूंगी कितना ब्राउन हो चुका और थोड़ा बाकी है ब्राउन होने में ब्राउन हो चुका मैंने इलाइची डाली हूँ और शकर एक कप अच्छे से भुनना है इसको बहुत मजेका बनता है हल्वा ये मुझे बहुत पसंद है मेरे पपकल बहुत पसंद है अभी मैं बादाम और मुनेखा डाल रही हूँ फिर चलाना है फिर थोड़ा कलर डाली हूँ इसमें जड़पट तयार हो जाता है बनाने में दिकत नहीं होता है प्रमिक्स हो गया अच्छे से ब्रॉन भी हो गया और कलर डालेंगे दोस्तों देशी घी डालना आए डालडा बिटा नहीं डालना का में मज़ा नहीं आता ठंडा होने पर गए अब मैंने एक गिलस पानी डाली हूँ और आज गिलस तोटल मिला के तेर गिलस पानी है अब उसको निक्स करना है डालडा सियत के लिए हानी का रख है मैंने कभी भी देशी घीवा परती हूँ कभी मैं डालडा घर पे नहीं लाती हूँ देखिए रवा कितना अच्छे से बन गया दि देखिए कितना अच्छा तयार हो जाब भी बनाएं लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें थेंक यू, अलाह अफीज